बिग बॉस में मोना लेसा और मनू पंजाबी में हुई जड़ब वेल इस साल का बिग बॉस सीजन तो है ही सबसे ज़ादा अलग ये बात हमने एक हुद सल्मान खान ने भी माल लिये कि उन्हें ये सीजन होस करना लग रहा है सबसे ज़ादा मुश्किल एक हफते में ही इतनी लडाई शायद ही किसी सीजन में हुई हो सभी लोगों ने अपना-पना गेम खेलना शुरू कर दिया है और अब आने वाले एपिसोड में तो ड्रामा बढ़ता ही जाएगा मनु पकड़ लेगा मुणा का हाथ जो वो दोनों बैठे होंगे साथ साथ करन, रोहन, बानी और गौरो ये देख कर नोटिस करते हैं और वो जाकर मुणा को बोलते हैं कि उन्हें ये थोड़ा अजीब लगा वो मोना को समझाते हैं कि उसे मनु को बोलना चाहिए कि वो थोड़ा डिस्टिंस मेंटेन करके रखे नहीं तो मीडिया को लगेगा कि मोना और मनु का अफेर चल रहा है इसलिए मोना जाती हैं और मनु से बात करती हैं इसको बोलती है कि वो थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके रखे अब मनु को लग जाती है ये बात बुरी और वो कर लेते हैं मोना से लड़ाई दोरू के इस टॉपिक को लेकर हो जाती है काफी हीटेट आउगुमेंट वैल इस बार तो एक हफते में ही शो को मिल रही है काफी अच्छी टी आरपी और अभी तो पूरा सीजन पड़ा हुआ है लगता है इस बार बिग बॉस का घर हमें देगा और भी जादा एंटर्टेमेंट और भी जादा कॉंट्रूवर्सिस और भी जादा गॉसिप तो आप जुड़े रहे हमारे साथ बिग बॉस में मोना लेसा और मनु पंजाबी में हुई जड़ब वैल इस साल का बिग बॉस सीजन तो है ही सबसे जादा आलग ये बात हमने एक हुद सल्मान खान ने भी माल लिये कि उन्हें ये सीजन होस करना लग रहा है सबसे जादा मुश्किल एक हफते में ही इतनी लड़ाई शायद ही किसी कर दिया है और अब आने वाले एपिसोड में तो ड्रामा बढ़ता ही जाएगा मनु पकड़ लेगा मोना का हाथ जो वो दोनों बैठे होंगे साथ साथ करन रोहन बानी और ये देखकर नोटिस करते हैं और वो जाकर मोना को बोलते हैं कि उन्हें ये थोड़ा अजीब लग अब मनु को लग जाती है ये बात बुरी और वो कर लेते हैं मोना से लड़ाई दोरों के इस टॉपिक को लेकर हो जाती है काफी हीटेट और वेल इस बार तो एक हफते में ही शो को मिल रहे हैं काफी अच्छी टी आर पी और अभी तो पूरा सीजन पड़ा हुआ है लगता एस बार बिग बॉस का घर हमें देगा और भी जादा एंटर्टेमेंट और भी जादा कॉंट्रोवर्सिस और और भी जादा गॉसिप तो आप जुड़े रहे हमारे साथ